हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब स्वागत है आप सबका आप सबके अपने यूट्यूब चैनल एजुकेशन डीमर दोस्तों आज हम लोग समझेंगे एक नजर में शम्विधान जी हां दोस्तों सम्विधान में मात्र में आपका कुछ मिनट्स लूँगा और आपको एक मतलब क इक नजर में शम्विधान के बारे में पूरी जन्व दोस्तों चलिए बिना समय गवाएं डारेक्ट कोशन पर और शुरू करते हैं दोस्तों बारतिय शमीधान का पिता दॉक्ति भ्यूनाव बेटकर को पूरी जाने का देते हैं देखिए भारतिय शमीधान का जनत या पिता कहा जाता है वह भारतिय शमीधान के मुख्य वास्तुकार थे उन्हें 1947 में कब दोस्तों 1947 में सम्विधान मौशोदा सम्विधी का अध्यक्ष निवद किया गया था जी हैं दोस्तों उन्हें 1947 में सम्विधान मौशोदा सम्विधी का अध्यक्ष निवद किया गया था कब किया गया था उनको भीम रामबेटकर को ये भारते शम्विधान के पिता थे दोस्तों भारते शम्विधान के जनक थे उनको भारते शम्विधान के पिता या जनक कहा जाता है इन्हें 1947 में जी हां दोस्तों इन्हें 1947 में भारते शम्विधान मशोदार शमीती का अधियर कौन सा समीति मशोधा जी यहां दोस्तो इनको भारते समीधान मशोधा समीति का अध्यर चिनित किया गया था दोस्तो आम लग दूसरे नमबर पे आते हैं देखिए समीधान सभा का गठन दोस्तो समीधान सभा का गठन कब हुआ था सम्मिधान सभा का गठन जुलाई 1946 में हुई थी उनके बारे हम पुरी जानकर रखते हैं दोस्तों सम्मिधान सभा का गठन केविनेट मिशन 1946 में योजना के तहत हुगा था और इसके लिए जुलाई 1946 में चुना हुए थे कब चुना हुए थे तो 1946 में ही दोस्तों जुलाई 1946 में ही चुना हुए थे दोस्तों चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं हम लोग आगे बढ़ते हैं समिधान सभा की पहली बैठव दोस्तों समिधान सभा की पहली बैठव 9 दिसंबर 1946 इसमें भूती अब क्यों हूती देखिए जब 9 दिसंबर 1946 को समिधान सभा के पहली बैठव पूई तो मुस्लिम लीग जी हां दोस्तों मुस्लिम लीग ने बैठक का वहिस्कार किया था उन्हों ने बैठक का वहिस्कार किया था दोस्तों तो यह जो बैठक का वहिस्कार किये थे यह थे मुस्लिम लीग यह मुस्लिम लीग थे दोस्तों और इन्हों ने बैठक का वहिस्कार किया था किसने बल दिया था तो मुश्लीम लीग मुश्लीम लीग ने बैठा का विश्कार किया था उन्होंने पकिस्तान की मांग किया था दोस्तों उन्होंने इसी वक्त उन्होंने पकिस्तान का मांग कर दिया था किसका मांग किया था पकिस्तान का मांग किया था दोस्तों इसी परत तो दोस्तों देखिए आगे बढ़ते हैं शमिधान सभाकी दूसरी बैठक 10 दिसंबर 1946 को हुई टी दोस्तों और इसमें अस्थाई अध़क्ष का चुनाव भूआ था और अस्थाई अध़क्ष का चुनाव भूआ था और अगले दीन जी हां दोस्तों इसके अगले दी यानि 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर रजेंदर प्रशात्व अस्थाई अध़क्ष चुन लिया गया था इस पैठक में दोस्तों उपाध्यक्ष एचसी मुखरजी थे और श्यविधानिक सलाकार बीन रव थे तो उपाध्यक्ष कोन थे दोस्तों उपाध्यक्ष थे एचसी मु खरदीत हैं और श्यविधानिक सलाकार बी रव थे बी एन रव थे दोस्तों बी एन रव थे चलिए आगे बढ़ते हैं वी ए नहीं दोस्तों बी एन रव थे वी एन रव थे बी एन रव थे चलिए आगे बढ़ते हैं समीधान चयां सभाकी तीसरी बैठाग के बारे में समझाँगे समीधान सभाकी तीसरी बैठाग 13 दिसंबर 1926 को ख़ुई थी जिसमें नहरू जी ने उधेश परस्ताव प्रेस किया जिसे शमिधान सभाने 22 जनवरी 1947 को अपना लिए था मतलब कहाने का मतलब है कि यह जो तीसरी पेटक हुई थी तो 13 दिसंबर 1946 को हुई थी कब हुई थी? 13 दिसंबर 1946 को हुई थी और नहरुजी ने जिहां दोस्तों किस ने? तो नहरुजी ने उदेश प्रस्ताव पेस किया था और उसमें इसको कब श्विकृति मिली थी? उदेश प्रस्ताव को 22 जनवरी 1947 को दोस्तों 1947 को किया गया था आगे बढ़ते हैं समिधान सभा की अंतिम बैठक जिहां दोस्तों समिधान सभा की अंतिम बैठक 25 नवर 1949 को आखरी बैठक में बाबा भीम राओं मेटकर जियां दोस्तों जिसको हम लोग शमिधान का जनक कहा जाता है डोक्तर भीम ब्राओं बैठकर तो बाबा भीम अपन बैठकर ने समापन भाष्रण दिया थे और बाबा सहा वे उस्समें जिस चुनोतियों राष्ट चुनोतियों को राष्ट वहिसकार estásい राष्ट निर्मान में बाधक करार दिया था वो आज़ dort दोस्त बहुत सारी चुनातिया जो है आज भी मौजूद है तो हम लोग आगे बढ़ गए यह 25 नौब पर 1909 आसक बारे मैंने आपको बताया कि क्या हुआ था तो बाबा भी राओं बेड़कर जो है एक भाशन दिये थे और जिन मुद्धोप भाशन दिये हूँ आज भी कर देते हैं यहां को ज़्यादा हो गया है चुछ इसको इरेश कर देते हैं दोस्तों आगे बढ़ते हैं के हम Kr cream लोग बढ़ते हैं मने के सभी अहां कि समीध्हान को किया गया सभात कई हम कथी बढ़्त हो गया होग उसका समीध्हान हैं इसमें शबीधान को लागू किया गया जी हां दोस्तों समिधान को लागू 26 जनवरी 1950 को किया गया थे अब देखे देखे समिधान सभा ने भारत के यहां दोस्तों समिधान सभा जो बनाई गई थी उसने दो साल एक ग्यार महिने और अठारा दिन में दोस्तों उसने एक राष्ट को राष्ट को शमर्पित कर दिया था समीधान को और गड़तंत्र भारत में 26 जनवरी 1950 को शमीधान अमल लिया गड़तंत्र भारत किम दोस्तों क्यूंकि भारत उस समय ग्रिज के जो है कैट से मुक्त हो गया था तो 26 जनवरी 1950 को शमीधान को अमल मिल दिया गया अब आगे समीधान सभा के यह वाला कोश्चन है समीधान सभा ने राष्ट गान को अपनाया जी हां दोस्तों समीधान सभा तो जो हमार राष्ट गान है दोस्तों हमार राष्ट गान है आप लोग बताई हमार राष्ट गान क्या है दोस्तों जन गण मण हैं दोस्तों, तो हमारे राष्टि गान को समिधान सभाने 24 जनौरे 1905 को जो है अपना राष्ट्रिकान को अपनाया था अब तो देखिये रविनल रूप से बंगला और रचित जीहां दोस्त तो गान राष्टिगां जनगड़ा मण जो था इसको उच्चाबभीं जनवरी 1950 वो भारत के राष्टिगांड के रूपमें सहमिधान सभाव द्वरा इसे हिन्दी संस्कारण में अपनाये जी ओ Supreme इसको किसमें अपनाये गा हिंदी संसकरण लो जो था वो बंगला था कौन सा भासा था बंगला था दोस्तों इसको किस में अपनाया गया हिंदी संस्करण में अपनाया था दोस्तों चले हम लोग आगे बढ़ते देखिए समिधान सभार राष्टगीद को अपना है जी हम दोस्तों राष्टगीद में अपनाया तो राष्टगीद गया था दोस्तों उस दिन ही राष्टगीद को भी एपनायान ? अब दोस्तों बात आती है यह रष्टे रश्टे गांजी स्कोंपोने कर सोरी यह राष्टेगत वह चौक क॥ टाइकर्शाद यह को रजेंद्र प्रशाद सो हमारे राष्टिगीत डॉक्टर रजेंदर परशाद ने शविधान साथ में 24 जनवर 1950 को बंदे मात्रम को राष्टिगीत के रूप में जो है गाया था अपनाना अपनाने के लिए जो है उसको पढ़ा था जिसे सविकार कर लिया गया था जी है दोस्तों राष्टिगीत को अ राष्टिगान को बताया किसे कहा जाता है को अपनाने के लिए जो है पढ़ा था राष्ट गीत को किसमें पढ़ा था इस सब सारी बातों के मैं आपको बताया दोस्तों तो चलिए इसी तरह जुड़े रही हमारे एजुकेशन डियमार चैनल के साथ दोस्कों और आप लोगना सपोर्ट बना रखिए थैंक यू थैंक् अजस्तों